हैं। अब अगर एग्री क्लाइमेट जोन की इंडिया की बात करें तो अलग अलग हैं जिन्होंने इसको डिवाइड करने की कोशिश की है। सबसे जो इंपॉर्टेंट हम बात करते हैं, ज़्यादा डिस्कस जो भी किया जाता है वो होता है प्लानिंग कमीशन का। तो जो डिवीजन प्लानिंग कमीशन ने की है, पी सी लिख सकते हैं आप इसको। उसके अलावा डिवीजन एग्रीकल्चर रिसर्च प्रोजेक्ट इन्होंने भी की थी, फिर जो सॉइल सर्वे ब्यूरो उन्होंने भी की थी। तो एक बार हम ग्लिम्प्स जरूर लेंगे, एक नज़र जरूर दौड़ाएंगे तीनों पे कि तीनों की डिवीजन क्या है मोटा मोटा। बट जो प्लानिंग कमीशन की है पंद्रह क्लाइमेटिक जोन्स इसने डिवाइड किया इंडिया को, हम सभी के बारे में वन बाय वन डिस्कस करने वाले हैं। फाइन, चलिए अब बात करते हैं, पहले मोटा मोटा देख लेते हैं प्लानिंग कमीशन के अकॉर्डिंग क्या है। प्लानिंग कमीशन के अकॉर्डिंग इंडिया में पंद्रह क्लाइमेटिक जोन्स हैं जी। क्राइटेरिया क्या है वो बताने की जरूरत नहीं है, हम पहले डिस्कस कर चुके हैं। वही सॉइल है, टेम्परेचर है, रेनफॉल है, वो हम बात करेंगे अलग क्या क्या है, बट इनके बेसिस पे डिवाइड किया गया। अब जब डिवाइड किया गया तो कितने बताए इसने, पंद्रह, ये आप देख सकते हैं अलग अलग, one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen और फिफ्टीन। इसको मत भूल जाना, साइड में लिखा हुआ है इसलिए कई बार नज़र नहीं जाती है, है ना। यहाँ पे लिस्ट भी दी हुई है कि वेस्टर्न, ईस्टर्न हिमालयाज, फिर गैंजेटिक प्लेन्स हो गए ये वाले, फिर प्लेटू हो गया, फिर कोस्टल प्लेन्स हो गए, फिर गुजरात के प्लेन्स हो गए, वेस्टर्न का ड्राई रीजन राजस्थान का हो गया, फिर आइलैंड्स हो गए। तो ये पंद्रह हैं जिसमें डिवाइड किया हुआ है। फाइन, किस बेसिस पे है कि वही सॉइल टाइप हो गया, टेम्परेचर, रेनफॉल और रिसोर्सेज की अवेलेबिलिटी की। दूसरे जो मैंने आपको बताया वो डिवाइड किए, वो क्लासिफिकेशन की नेशनल एग्रीकल्चर रिसर्च प्रोजेक्ट, इन्होंने किस में डिवाइड किया, इन्होंने एग्रो क्लाइमेटिक जोन जो थे वो एक सौ सत्ताईस एग्रो क्लाइमेटिक जोन्स में डिवाइड किया इंडिया को। ये बहुत सारे हैं और हमें इनको पढ़ने की जरूरत नहीं है, आपको सिर्फ इतना बताना चाहिए कि किस किस ने डिवाइड किया, उनके नाम आपको पता है, कितने किए इसने, एक सौ सत्ताईस। ऐसा क्वेश्चन आ सकता है, इसकी डेप्थ में मुझे नहीं लगता जाने वाले हैं, ठीक है, क्योंकि हमारा मोटिव क्या है यहाँ पे, एग्जाम क्रैक करना। तीसरा जो मैंने आपको बताया, जो ब्यूरो ऑफ सॉइल सर्वे है और लैंड यूज प्लानिंग, उन्होंने की क्लासिफिकेशन, बट उन्होंने जो की वो की एग्रो इकोलॉजिकल जो जोन बनाए उन्होंने, और वो कितने बनाए उन्होंने, बीस एग्रो इकोलॉजिकल जोन्स बनाए और उनको फर्दर डिवाइड कर दिया कितने, साठ सब जोन्स में। तो यहाँ बीस के नाम मैंने लिख दिए हैं, बट मुझे लगता नहीं आपको जरूरत है, अगर आपका दिल करे तो आप इसको देख सकते हैं, एक नजर ले सकते हैं, not required. हम डिस्कस करेंगे कि जो हमारे एग्रोक्लाइमेटिक जोन्स हैं जो प्लानिंग कमीशन ने, हम उनके बारे में डिस्कस करने वाले हैं। कितने हैं? फिफ्टीन है, ये आपके सामने है। अब इनको फिफ्टीन को मेमोराइज करना है। अब आप कहेंगे मेमोराइज करना है और बहुत ज़रूरी है मेमोराइज करना है, एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है, बट मैं कहूँगा we need not to memorize, we need to just understand कि क्लासिफिकेशन कैसे की है, ताकि आप रिकॉल कर पाएंगे और अगर आप चाहेंगे तो आप लिख भी सकते हैं बिना देखे। वो मैं तरीका बता देता हूं आपको कैसे करेंगे। ये मैं अभी ने देखा होता है, इसको क्या कहते हैं, ये है क्या, this is physiographic divisions of India. आप स्कूल बुक उठाएंगे ज्योग्राफी की, उसमें ज्योग्राफी में इंडिया की डिविजन्स की होती हैं फिजिकल बेसिस पे, फिजियोग्राफिक फीचर्स में आप देखेंगे। So this is physical division of India. अब अलग अलग कलर नजर आ रहे हैं, कलरफुल सा है। ये कलर क्या है, they represent different जो फीचर्स हैं उनको, जैसे ब्राउन कलर और ये white colour. White basically represent snow covered peaks, snow covered caps. Brown जो है ये क्या रिप्रेजेंट करता है, माउंटेन्स को करता है, फाइन। उसके बाद जो ग्रीन है, ये सारा ग्रीन किसको रिप्रेजेंट करता है, प्लेन को। Let me change the colour, वो ज्यादा ठीक रहेगा। प्लेन्स एरिया, तो ग्रीन मींस प्लेन एरिया, जैसे मैदान होते हैं, है ना, ऐसे समझ लीजिए। फिर तो ग्रीन कहाँ पे, ये भी ग्रीन है, ये सारा ग्रीन है। ये कौन से हैं, पंजाब के प्लेन्स हैं, ये गैंजेटिक प्लेन्स हैं और ये असम प्लेन्स हैं। फिर ये कोस्टल प्लेन्स है ईस्ट, और ये वेस्ट कोस्ट प्लेन्स और ये आइलैंड्स हैं। और फिर ये येलो क्या, अगर ब्राउन तो माउंटेन है, what is yellow, yellow होता है जी हाईलैंड्स, येलो हाईलैंड्स होते हैं, प्लेटो आप कह सकते हैं इसको, है ना। तो माउंटेन नहीं है, ये हाईलैंड्स हैं। तो ये सारा जो एरिया है, तो यहां से अगर डिवीजन देखें आप एक बार, तो क्या क्या मेन तो तीन डिवीजन निकल रही है यहां से। तीन कौन सी है मैं लिख देता हूं। Number one mountains, number two plains और नंबर थ्री प्लेटू। तीन। बट जब आप बुक में देखेंगे तो पांच पांच कौन सी है, जो आइलैंड है, एक इसको ले लेंगे नंबर फोर आइलैंड, और जो नंबर फाइव है वो मैं यहां लिखता हूं, वो क्या है, जो कोस्टल प्लेन है इनको अलग लिया जाता है, कोस्टल प्लेन्स। तो अब मुझे लगता है कि अब ये पांच, आप इस इमेज को देख के पांच का आइडिया लगा सकते हैं। इसमें आपको कोई